18 दिसंबर शुक्रवार को आगरा नगर निगम के सदन कक्ष में कार्यकारिणी की चौदहवें अधिवेशन की बैठक आयोजित हुई, जिसकी अध्यक्षता महापौर नवीन जैन ने की। बैठक की शुरुआत में नगर निगम कार्यकारिणी के तेरहवें अधिवेशन के कार्य की पुष्टि की गई। उसके बाद वर्ष 2020-21 के पुनरीक्षित बजट पर नगर निगम अधिकारियों और कार्यकारिणी के सदस्यों द्वारा विस्तृत रूप से चर्चा की गई। तीन घंटे चली चर्चा के बाद वर्ष 2020-21 के लिए लगभग 604 करोड़ के आय व्यय का बजट पारित किया गया, जो कि पिछले वर्ष के मुकाबले 10 करोड़ रुपए अधिक है। बैठक में बजट पर चर्चा करने के दौरान यूनिपोल और अन्य संसाधनों से विज्ञापन से होने वाली आय पर चर्चा की गई। इस दौरान यह भी चर्चा हुई कि देश के बड़े महानगरों की तरफ आगरा शहर में भी खूबसूरत विज्ञापन लगाने पर जोर दिया जाए ताकि शहर की खूबसूरती और बढ़ जाए। इसके लिए महापौर ने निर्देशित किया कि दिल्ली, बेंगलुरु, इंदौर और सूरत महानगरों में पार्षदों की टीमें जाएँगी और उन महानगरों में लगने वाले अच्छे व खूबसूरत विज्ञापन और उससे होने वाली आय पर शोध करेंगी। सफाई बजट पर चर्चा करने के दौरान पार्षदों ने सफाई का मुद्दा उठाया। इस पर महापौर नवीन जैन ने नगर निगम अधिकारियों को उन मुख्य बाजारों को चिन्हित कर दुकान बंद होने के बाद रात्रिकालीन सफाई के लिए निर्देश दिए। महापौर नवीन जैन ने नगर निगम अधिकारियों को निर्देशित किया कि शहर के सभी प्रमुख चौराहों और जगहों पर गैस हीटर जल्दी लगाए जाएं, साथ ही शेल्टर होम की व्यवस्था को सुदृढ़ किया जाए। महापौर ने पार्षदों से भी कहा कि वे स्वयं जाकर शेल्टर होम की व्यवस्थाओं को देखें और जो भी कमी हो उससे नगर निगम अधिकारियों को जरूर अवगत कराएं। इतना ही नहीं, महापौर नवीन जैन ने सभी गौशाला, गौ संरक्षण केंद्र में भी पशुओं को सर्दी से बचाने के लिए उपयुक्त इंतजामात किए जाने के निर्देश दिए और स्पष्ट कहा कि ठंड से किसी भी पशु की मौत नहीं होनी चाहिए। बैठक के अंत में महापौर नवीन जैन ने अवगत कराया कि पिछले वर्ष 2019 दिसंबर में गठित नगर निगम कार्यकारिणी की 12 सदस्यों में से 6 सदस्यों का कार्यकाल पूरा हो रहा है, अतः इन सभी को कार्यकारिणी के सेवानिवृत्ति किया जाता है। इस घोषणा के साथ ही महापौर और नगर आयुक्त के साथ अन्य कार्यकारिणी के सदस्यों से सेवानिवृत्ति होने वाले सदस्यों को माला पहनाकर शुभ विदाई दी। कार्यकारिणी में पास किए जाने वाले प्रस्ताव इस प्रकार हैं। पुनरीक्षित बजट के बाद कार्यकारिणी में प्रस्ताव रखे गए। सबसे पहले पालीवाल पार्क के पास यूनिवर्सिटी गेट के बाहर शौचालय का निर्माण कराए जाने का प्रस्ताव रखा गया। पालीवाल पार्क के पास शौचालय निर्माण से यूनिवर्सिटी में आने वाले छात्र छात्राओं के अलावा पार्क में घूमने और लाइब्रेरी में आने वाले लोगों को यह सुविधा मिल सकेगी। वार्ड 45 के पार्षद राजेश कुमार प्रजापति कैलाश महादेव मंदिर को नगर निगम सीमा में शामिल किए जाने का प्रस्ताव रखा। उनका कहना था कि आगरा शहर के चारों दिशाओं में विराजमान चार महादेव मंदिरों में से कैलाश महादेव मंदिर भी एक है। कैलाश महादेव मंदिर लोगों के आस्था का केंद्र है, क्योंकि यह नगर निगम सीमा से बाहर है, इसलिए यह स्थल विकास से वंचित रह जाता है। राजेश प्रजापति के इस प्रस्ताव पर कार्यकारिणी के सभी सदस्यों ने सहमति जताई और इसे पारित कर दिया।
वार्ड 78 के पार्षद जगदीश पचौरी ने भगवान परशुराम की छह फीट ऊंची प्रतिमा इंदिरापुरम सौ फुटा रोड पर खुली जगह में लगाए जाने का प्रस्ताव रखा। पार्षद जगदीश पचौरी के इस प्रस्ताव पर कार्यकारिणी ने अपनी मोहर लगाई, जिसके बाद यह प्रस्ताव पारित हो गया। पार्षद राजेश कुमार प्रजापति ने आवास विकास कॉलोनी सेक्टर कैला देवी चौराहे का नाम भगवान महर्षि परशुराम चौक रखने व भगवान परशुराम जी की स्मृति में शस्त्र फरसा की स्थापना का प्रस्ताव रखा। इस प्रस्ताव पर सभी ने सहमति जताई और यह प्रस्ताव पारित हो गया। वार्ड चवालीस की पार्षद राधिका अग्रवाल जैन ने छिपीटोला चौराहा का नाम भगवान महावीर स्वामी चौक के नाम पर किए जाने का प्रस्ताव रखा, जिसे कार्यकारिणी में सर्वसम्मति से पारित कर दिया गया। वार्ड चवालीस की पार्षद राधिका अग्रवाल ने आवास विकास स्थित प्रेम हलवाई से कैला देवी पत्थर टाल तक के मार्ग का नाम साहित्यकार व समाज सेवी स्वर्गीय सुरेश सारंग के नाम पर किए जाने का प्रस्ताव रखा। उनका कहना था कि एमडी जैन इंटर कॉलेज में शिक्षण कार्य करते हुए उन्होंने कई पुस्तकों का लेखन किया और समाज सेवा में भी जुटे रहे। मध्य प्रदेश सरकार ने उन्हें साहित्य रत्न की उपाधि भी दी थी। कार्यकारिणी के सभी सदस्यों ने सहमति प्रस्ताव पारित कर दिया गया। पार्षद जगदीश पचौरी ने प्रस्ताव रखा कि नगर निगम आगरा में कई कर्मचारी पिछले तीन वर्ष से एक ही पटल पर लंबे समय से कार्य कर रहे हैं, जिसके कारण अनेक प्रकार की खामियां सामने आ रही हैं। इन्हें दूर करने के लिए कर्मचारियों का पटल परिवर्तन नगर निगम एवं कार्य हित में किया जाना अत्यंत आवश्यक है। इस प्रस्ताव को सर्वसम्मति से पास किया गया। वहीं पार्षद श्यामवीर सिंह ने प्रस्ताव रखा कि महापौर नवीन जैन के द्वारा निर्माण कार्यों का शिलान्यास हो जाने के बाद भी निर्माण कार्य की शुरुआत नहीं की गई। नगर आयुक्त ने आश्वासन दिया कि सभी निर्माण कार्य जिनका पूर्व में शिलान्यास हो चुका है, जल्द शुरू किए जाएंगे। पार्षद जितेंद्र सिंह ने प्रस्ताव रखा कि शहर में एक बार फिर अवैध होर्डिंग का जाल फैल गया है, जो कि शहर की खूबसूरती को खराब कर रही है तथा नई नई इंटरलॉकिंग को उखाड़कर बांस बल्ली लगाकर प्रचार प्रसार किया जा रहा है, जिसके चलते इंटरलॉकिंग सड़क क्षतिग्रस्त हो रहे हैं। इस तरह के होर्डिंग पर रोक लगाई जाए और उनके विरुद्ध कार्रवाई की जाए। इस प्रस्ताव को भी सर्वसम्मति से पास किया गया और महापौर नवीन जैन ने नगर निगम अधिकारियों को अवैध होर्डिंग लगाने वालों के खिलाफ अभियान चलाने के निर्देश दिए।